साथियों, हमारे गुरूओं ने हमें साहस और सेवा की सिख दी हैं, दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में, बिना किसी संसाधन के, हमारे भारत के लोग गए और अपने स्रम से सफलता के मुकाम हासिल कियें। यही स्पिरीट आज नए भारत की स्पिरीट बन गई है। नया भारत नए आयमों को छो रहा है। पूरी दुनिया पर अपनी चाप छोड़ रहा है। करोना महामारी का एक कालखन इसका सबसे बला उधार है। महामारी की शुरुवात में पुरानी सोच वाले लोग भारत को लेकर चिंताय जाहिर कर रहे थे। हर कोई कुछ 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 कहता रहता था। लेकिन अब लोग भारत का उधान दे करके दुनिया को बताते हैं कि देखिए भारत ने ऐसा किया है। पहले कहा जा रहा था कि भारत की इतनी बड़ी आबादी भारत को कहां से वैक्षिन मिलेगी कैसे लोगों का जीवन बचेगा लेकिन आज भारत वैक्षिन का सबसे बड़ा सुरक्षा कबच तयार करने वाला देश बन करके आज उबरा है। करोरों वैक्षिन डोच हमारे देश में लगाई चुकी है। आपको भी सुनकर गर्व होगा कि इसमें भी 99% वैक्षिनेशन हमारी अपनी made in India वैक्षिनेशन से हुआ है। इसी कालवखन में हम दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक बन करके उभरे हैं। हमारे युनिकॉर्ण के संख्या लगातार बढ़ रही है। भारत का ये बढ़ता हुआ कद ये बढ़ती हुई सांख इससे सबसे जादा किसी का सर उंचा होता हैं। तो वो हमारे डायस्पुरा का है। क्योंकि जब देश का सम्मान बढ़ता है तो लाखो करोडो भारतिय मुल्के लोगों का भी उतना ही सम्मान बढ़ जाता है। उनके प्रती दुनिया का नजरिया बजल जाता है। इस सम्मान के साथ नए अवसर भी आते हैं, नई भागिदारिया भी आती हैं और सुरक्षा की भावना भी मजबुत होती है। हमारे भारतिय डायस्पुरा को तो मैं हमेशा भारत का राष्ट्रदूद मानता रहा हूँ। सरकार जो बेटी हैं वो तो राजदूद हैं, लेकिन आप जो हैं राष्ट्रदूद हैं। आप सभी भारत से बार मा भारती की बुलंद आवाज हैं, बुलंद पहचान है। भारत की प्रगति देखकर आपका भी सिना चोड़ा होता है, आपका भी सिर्फ गर्व से उंचा होता है। परदेश में रहते हुए, आप अपने देश की भी चिंता करते हैं। इसलिए विदेश में रहते हुए भारत की सबलता को आगे बढ़ाने में, भारत की छवी को और मजबूत करने में भी आपकी बहुत बड़ी भूमिका है।